सैकड़ों मामलों की सुनवाई प्रभावित। निर्भया रेप केस के बाद किया गया था गठन स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट की रफ्तार तीन महीने से थमी। नई दिल्ली कड़कड़ड्रमा कोर्ट की स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट की रफ्तार तीन महीने से भी अधिक समय से थमी हुई है। इस कारण कोर्ट में पेंडिंग इक्का दुक्का सैकड़ों मामलों मामलों की सुनवाई बाधित हो रही पा रही है। है लिक कोर्ट में हो की सुनवाई है। इक्का दुक्का मामलों की सुनवाई ही लिंक कोर्ट में हो पा रही है। बाकी ज्यादातर गठन किया गया था। दिल्ली में 11 साल पहले हुए निर्भया गैंग रेप की जघन्य घटना के बाद रेप जैसे गंभीर मामलों में पीड़िता को जल्दी इंसाफ लंबित मामलों में आगे की तारीख दी जा दिलाने और आरोपी को सख्त से सख्त रही है। निर्भया रेप केस के बाद यमुनापार में पहली बार स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट का सजा दिलाने के लिए स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट के गठन की मांग बड़े जोर से उठी। अधिक रेप केस पेंडिंग है। तीन महीने से भी अधिक समय से मामलों की सुनवाई के नाम पर सिर्फ अगली तारीख दी जा रही है। हर सुनवाई पर तारीख दिए जाने से परेशान जब कुछ वकीलों ने लगातार तारीख की इस कोर्ट की एडिशनल सेशन जज 1 नवंबर 2022 से मैटरनिटी लीव पर हैं, इसलिए इस कोर्ट का काम लिंक कोर्ट देखती है। एक वकील ने बताया कि लिंक कोर्ट में सिर्फ इक्के दुक्के मामले की ही सुनवाई हो पाती है, क्योंकि लिंक कोर्ट के पास अपने केस भी तो लगे होते हैं, इसलिए लिंक कोर्ट का ज़्यादा फोकस अपनी कोर्ट में पेंडिंग मामले निपटाने पर रहता है। अगर वो लिंक कोर्ट के मामलों पर ज़्यादा ध्यान देने लगेंगे तो उसका सीधा असर उनकी कोर्ट में पेंडिंग मामलों पर पड़ेगा। जज की व्यवस्था न होने से स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट में पेंडिंग मामलों की सुनवाई बिल्कुल ठप थी। तब दिल्ली की अलग अलग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में रेप केस की सुनवाई के लिए स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया था। यमुनापार के कड़कड़ड्रमा कोर्ट में भी स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाई गई थी, जिससे आरोपी को जल्द से जल्द सजा सुनाकर पीड़ितों को इंसाफ दिलाया जा सके। कड़कड़ड्रमा कोर्ट की इस स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट में इस समय 340 से देने की वजह के बारे में पूछा तो पता चला पड़ी हुई है।